Hello what's up guys, welcome back to another episode of cricket twenty four career mode. तो भाई तमिलनाडु से मैच चल रहा है, जो मैच हमने लास्ट एपिसोड में छोड़ा था वहीं से कंटिन्यू करने जा रहे हैं। तो अगर आपने लास्ट एपिसोड नहीं देखा है तो भाई आप उसको प्लेलिस्ट में जाके Cricket twenty four या फिर career mode सेक्शन में जाके देख सकते हैं। भाई सीधा मैच पे चलते हैं। ओके तो भाई पैंतीस रन पे हम खेल रहे हैं, इकतीस रन का भी ट्रेल है एंड उस ट्रेल के बाद हमें Target देना बहुत मुश्किल रहने वाला है।
Misses everything.
मैं चाहूंगा भाई एटलीस्ट हम दो सौ रनों का टारगेट दे भाई, क्योंकि दो सौ से कम के टारगेट पे तो कुछ नहीं होने वाला भाई, जीतने के चांस ही नहीं है भाई। थोड़ा खराब शॉट।
Wow, that missed the...
अब ये भी बहुत डिपेंड करता है कि भाई मुझे जो साथ मिलने वाला है वो कैसा है भाई, क्योंकि जब या आनंद अभी पंद्रह पे खेल रहा है तो ये फिफ्टी मारता है, इसके बाद एक दो जो लोग आते हैं वो थोड़े तीस रन बीस रन ऐसे बनाते हैं, तो हम अच्छे टारगेट पे पहुंच सकते, मतलब अच्छे टारगेट देने पे पहुंच सकते हैं।
No, no, no. Terrible shot.
मैं अकेला खेलता हूँ तो कोई चांस नहीं है। और भाई कई लोग हैं जिन्हें तेज जो मैं खेलता हूँ वो अच्छा नहीं लगता है, मैं भी समझता हूँ भाई नहीं लगता होगा अच्छा, लेकिन जो अभी ये रणजी ट्रॉफी वाला मैच है ना, मतलब जितने भी मैच होते हैं इसमें, तो इसमें मैं सिंगल लेता हूँ तो भाई सामने वाला आउट हो जाता है ज़्यादातर, अगर मैं ज़्यादा सिंगल लेने लगता हूँ तो।
Classic cover drive, but finds the fielder at cover. End of the over, not many coming from it.
तो जब हम इंडिया लेवल पे पहुंच जाएंगे तब मैं फिर ज़्यादा धीरा धीरे खेलने वाला हूँ, क्योंकि तब मैं सिंगल्स आराम से ले पाऊंगा। जो साथ में बैट्समैन होंगे वो भी स्किल्ड होंगे, वो ऐसे आराम से आउट नहीं हो जाएंगे भाई। तो तब तक का भाई मैं यही कहूँगा वेट करो जिन लोगों को Defensive play थोड़ा ज़्यादा पसंद है, और बाकी जिनको अग्रेसिव पसंद है भाई वो तो अभी इंजॉय कर ही रहे हैं।
Nice, solid defensive shot.
Let's go for a lofted off drive भाई। ओके मारने को गए हैं, अच्छी लगी है, ये पहला चौका आज के दिन का भाई, बहुत शानदार डबल आइडियल शॉट था ये।
He hit that one hard. No need to run. Lovely compact form there. No point back.
Replay देख सकते हो भाई, हमने थोड़ा टाइम लिया अभी आज के दिन सेट होने में, लेकिन फिर जब सेट हो चुके हैं तब ऐसे शानदार शॉट खेलेंगे, चौके बटोरेंगे।
Beautiful shot off the front foot.
दिनेश Kartik भाई ने one of the best innings खेली है भाई इस tournament की, ढाई सौ रन बनाए उन्होंने अकेले भाई, वन मैन आर्मी बन के टिके रहे।
Last ball. It'll be interesting to see how the bowler can respond.
पर भाई अब मेरा भी यही काम है, मुझे भी बहुत अच्छी इनिंग्स खेलनी है, तभी मैं टीम को जिता पाऊंगा। वैसे एक फायदा भी है, अगर हम भाई यहीं से बाहर हो जाते हैं गेम से, मतलब जो ये टूर्नामेंट चल रहा है रणजी ट्रॉफी, इससे क्वार्टर फाइनल नहीं खेलते हैं, तो भाई तुम्हें इंडिया के जो मैचेस है वो जल्दी दिखने वाले हैं <laughs> क्योंकि इसके बाद सीधा शायद इंडिया में ही सिलेक्शन होने वाला है हमारा। तो हाँ भाई वो भी फायदा है। वैसे जहां तक मुझे लगता है हम खेलेंगे क्वार्टर फाइनल। कोरियन भाई फोर्टी नाइन not out है, तो क्या इनकी फिफ्टी कर दी जाए भाई, क्या बोलते हो भाई लोग? वेल, करने को गए हैं, बहुत अच्छी कवर ड्राइव है, कवर स्क्वायर ड्राइव कहूंगा मैं इसे, मतलब प्योर स्क्वायर ड्राइव भी नहीं है, प्योर कवर ड्राइव भी नहीं है, cover square drive and आराम से single मिला फिफ्टी पूरी कोरियन की।
Got that away nicely. End of the over, the batter's pinned down at the moment.
आनंद भाई फिफ्टी थ्री बॉल्स में सेवनटीन बना रखे हैं भाई, कुछ ज्यादा ही धीमा नहीं है ये।
Oh, that's a cracking shot.
वेल, ये शॉट कैसा है तुम जरूर बताना भाई।
That's going to be six. It's going way back there into the crowd.
Literally double ideal भी नहीं, single ideal था ये, okay good ideal, फिर भी छक्का मिल गया इस shot में भाई।
Just missed the line. Not the worst delivery, but that was dispatched with interest.
ये शॉट कुछ ज्यादा ही कमाल का है।
Everyone just watched that in awe.
इसका replay देखो, दिखने में भी थोड़ा ऐसे वियर्ड सा ही लगता है, मतलब तुमने कुछ हट के शॉट खेला है। वैसे अगर भाई तुम लोगों को मेरे वीडियोस पसंद आते हैं एंड भाई तुम चाहते हो अपना चैनल ग्रो हो, तो शेयर करना मत भूला करो भाई। तुम जितना शेयर करते हो ना उतना ही भाई ऐसा मान लो सीधा फायदा है वो चैनल को, तो भाई वो करना ना भूला करो।
End of the over, one off. Rajasthan are two hundred and thirty-eight for four.
अब यार ठीक ठाक पार्टनरशिप चल रही थी आनंद के साथ, लेकिन विकेट खो दिया एंड अब हंस भाई आए, चौदह रनों से ट्रेल है भाई, ये ट्रेल तो खत्म हुआ एटलीस्ट सबसे पहले। ओके ये decent drive है, सिंगल दे जाएगी।
Lovely cover drive, but straight to extra cover. Mighty twist.
okay तो R S के भाई आ गए यहाँ, शाहरुख खान की सस्ती कॉपी।
Let's see how they go.
वेल चलो जो भी है भाई, अपनी फिफ्टी हो सकती है इस बॉल पे अगर अपन चाहे तो।
वेल चाहूंगा क्यों नहीं, and fifty छोड़ो छक्के के साथ fifty हो तो मजे ही आ जाए भाई।
Two straight, and they've helped that on its way for six runs. Fine shot.
ऐसा छक्का मारो कि fifty करवा के जाए, छह चौके और चार छक्कों के साथ ये fifty करिए, एक सौ छियासठ का स्ट्राइक रेट।
All the way, got it right out of the middle. A good innings, that's fifty. Simple and they're ready to go again.
कमाल की बात है कि सबसे ज्यादा छक्के मेरे हिसाब से इसी फिफ्टी में होंगे मेरे, लेकिन सबसे कम स्ट्राइक रेट भी मेरा इसी फिफ्टी में यार, गजब है।
Quick onto that in the...
R S के भाई का मतलब लिटरली स्वागत ही हमने बहुत शानदार छक्के के साथ कर दिया, वो भी थोड़ा ऐसा डर में रहना चाहिए ना भाई। वेल यहाँ पे बहुत अच्छी ड्राइव थी, ट्रिपल आइडियल ड्राइव थी, पर फील्डर के हाथ में कोई फायदा नहीं। बढ़िया आराम से ड्राइव खेलो एंड रन बनाने पे फोकस करना है अपने को अभी, Style वगैरह कुछ मतलब नहीं है, बस रन बनाओ एंड रन।
Picks the gap perfectly.
अब यार यहाँ पे ट्रिपल आ सकता था, पर बीच में For some reason इन्होंने रनिंग रोक दी।
Trouble here.
वेल डबल मिल गया, कोई नहीं। मैं वापस से एक भाई सामने की तरफ I mean off side में वो खेलने वाला हूँ, लॉफ्टेड ऑफ ड्राइव, एंड ये तो बहुत शानदार लगी है, Six भी जा सकती है एंड जाएगी ना
Brilliant. That will take some catching.
Hit that one on the up, a fabulous drive for six.
भाई, आज सिक्स कुछ ज्यादा ही आसानी से लग रहे हैं। अच्छा वैसे एक भाई का हमारे पास कमेंट आया था कि भाई जो डिफिकल्टी है उसे बढ़ा लो, ईजीएस्ट से हटा लो, तो उन भाई को मैं एक बार डिफिकल्टी दिखाना चाहूंगा।
Sharp Yorker there is.
अपनी डिफिकल्टी देखो भाई, ये ए आई टेस्ट है एंड ये जो बैटिंग और फिजिक रियलिस्टिक है ना, तो मैंने एक वीडियो पहले बनाई थी जिसमें मैंने दिखा रखी है कि रियलिस्टिक के अंदर क्या है, तो आप भाई वो ध्यान से देख लेना। हार्ड और हार्डेस्ट के बीच की डिफिकल्टी है ये, एक दो चीजें तो हार्डेस्ट से भी ऊपर है। जो ये ए आई टेस्ट है ना, ये हार्डेस्ट से ज्यादा हार्ड है, तो भाई उस हिसाब से हम ईजीएस्ट पे नहीं खेल रहे हैं, हार्ड और हार्डेस्ट के बीच में खेल रहे हैं। और फिर भी अगर आप में से कोई ऐसा मानता है कि भाई मैं इजी डिफिकल्टी पे खेलता हूँ, मुझे नूब समझते हो, भाई उससे भी कोई दिक्कत नहीं है, समझो, I don't mind at all.
Oh, that's nice. Good defence. End of another tidy over.
And भाई वैसे भी मुझे पता ही है कि जो भाई लंबे टाइम से इस चैनल को फॉलो कर रहे हैं वो तो शक भी नहीं करते भाई, उनको डिफिकल्टी दिखाने की जरूरत ही नहीं है। ये तो जो नए लोग चैनल पे आते हैं ना उनके लिए मैं डिफिकल्टी दिखा देता हूँ कभी कभार। ओके भाई, तो फाइनली लीड भी मिल चुकी है हमें, दो रन से हम अभी लीड पे हैं, पर इतनी सी लीड से मेरे भाई कुछ होने वाला है नहीं। भाई यहाँ पे मिस करा डबल आईडी शॉट, पर जो भी है हमें कम से कम दो सौ रनों की लीड चाहिए। साढ़े चार सौ is literally the minimum total जो हमें बनाना होगा अगर हम जीतने की सोच भी रहे हैं तो, सोचने के आसपास भी कुछ scene है तो।
Lovely sound off the bat. Beats the infield, maybe four.
well ये शॉट बहुत अच्छा था, बहुत शानदार अपरकट, इसका मिलेगा चौका।
A lovely shot.
मैं भाई लास्ट वीडियो में लॉफ्टेड कवर ड्राइव बहुत ज्यादा खेला था, लेकिन भाई दिखने में मुझे for some reason lofted off drive ज्यादा अच्छी लग रही है। वेल ये कवर ड्राइव ही थी, पर चौका मिला है भाई, उससे main चीज वो है कि रन मिलने चाहिए।
Put it wide and good enough to get it through the gap square.
मानी भाई का भी स्वागत अच्छा करा है भाई, पहली बॉल पे आते ही चौका।
Just need to stick to the plans.
वेल इनकी जो इकोनॉमी है वो बाकियों से तो ठीक ठाक ही कहूंगा मैं, पर ज्यादा देर तक रहने नहीं दूंगा भाई।
Power and precision in that shot.
ये लॉफ्टेड कट मारा है इसका आराम से चौका।
Dragged it down, nailed.
लगातार दो बॉल पे दो चौके मार चुके हैं, बहुत अच्छी यहाँ पे बैटिंग चलती हुई एंड वो ऐसे ही बढ़िया चलती रहेगी।
Saw that early.
ये सामने की तरफ भाई हमने lofted drive मारी, क्या छक्का ही लग गया है क्या
No one's catching that. Great shot.
This is really awesome shot making.
ये? well well, ना ना चौका है। बहुत ही बढ़िया हमारी ये इनिंग्स बिल्ड हो रही है।
Century.
एंड जो भाई ऐसे बोल रहे थे कि स्लो इनिंग्स होती है उसी को इनिंग्स बिल्ड करना कहते हैं, ऐसा कुछ नहीं है।
Cut away and through the gap.
innings जो बिल्ड करना हम कहते हैं वो रहता है कि भाई आपने किस तरीके के
Lovely shots. Might be four.
It was timed well for four.
shots खेले हैं, किस मोमेंट पे ये Innings खेली है।
Gee, that was a good shot.
एंड बाय the way आप जिनको धीमी देखते हैं भाई इंडिया के टाइम पे आने, तो इंडिया के टाइम पे धीमा ही खेलेंगे भाई साहब।
Most probably.
मानी भाई को फोड़ा है मैंने यार, चार बॉल चार चौके, वो भी नॉर्मल बात करते करते भाई, गेम पे इतना कॉन्सेंट्रेशन भी नहीं था। वेल चलो जो भी है, जब गेम पे कंसंट्रेशन था तब मिस कर दी भाई। वेलेस भाई एंड इनकी इकोनॉमी बहुत अच्छी है भाई, सोलह ओवर में मात्र छप्पन रन दिए, तो मेरे हिसाब से तो भाई अच्छी इकोनॉमी है। नॉर्मल टेस्ट मैच का नहीं देखो, जो हम टेस्ट मैचेस खेलते हैं उसके हिसाब से। वेल ये हमने मिस करी एंड अच्छा हुआ ये थोड़ी बाहर की तरफ थी। अरे भाई वो हंस भाई खेल रहे थे हमारे साथ, वो भी निकले, बहुत बढ़िया। अरोरा भाई खेल रहे, छह विकेट गिर चुके हैं यार, कोई तो थोड़ा बहुत साथ दे लो, कोई साथ ही ना देता भाई, मतलब ज्यादा भी नहीं यार, कोई मेरे साथ फिफ्टी मार दो ना भाई, आधा प्रेशर कम हो जाएगा मेरा। पर नहीं, सारे रन जो बनाना है तुम ही बनाओ।
Very good shot there.
Well यहाँ पे भाई नॉर्मली हम लॉफ्टेड ड्राइव मारते हैं, ग्राउंडेड ड्राइव मारी, वो भी बहुत शानदार लगी। चौका वौका कुछ नहीं देखी, पर डबल मिल जाएगा। पिछली लास्ट दो बॉल पे हमने भाई दो डबल लिए हैं, चौके छक्के आ नहीं रहे हैं, अब तक नहीं आ रहे थे, अब आ गया एक शानदार चौका लॉफ्टेड कवर Drive का।
Great shot through the gap there. Standing shot.
लिटरली भाई ये मेरे one of the favourite shots बन चुके हैं भाई।
To the covers for four.
Lofted mid wicket flick, lofted straight drive, off drive, cover drive, ये सारी जो भी लॉफ्टेड ड्राइव है दिखने में बहुत शानदार लगती है एंड रन भी चार या छह देके जाती है, तो क्या बुराई है इनमें।
Great shot, great timing. You can't fault that shot. Nicely played. And
last innings में शायद ये आर एस के भाई ने ही हमें आउट करा, तो भाई उसका बदला चल रहा है आर एस के भाई। आउट करने से पहले देख लिया करो किसे आउट कर रहे हो, अगली बार से देख लेना भाई।
oh my word, that's huge. Absolutely out the middle of the bat. A monster of a shot.
यहाँ पे छक्का मारा, बहुत शानदार छक्का। ओ मैंने नोटिस नहीं करा, century हो गई हमारी।
Textbook six, timed well, under the ball, and it flew to the boundary.
अट्ठावन बॉल में century, तेरह चौके और छह छक्के मारे हैं भाई।
Awesome power.
ओके सो वेलस भाई बैक अगेन, हाँ सही है भाई। हम मिड विकेट पे फ्लिक करने का सोचेंगे। Well mid wicket के रीजन में तो नहीं, ये kind of भाई जो लॉन्ग on का रीजन है वहां पे फ्लिक करा, पर जो भी है भाई सिक्स मिल गया है क्या या फिर फोर है ये?
In the air, but looks to be finding open pasture. You can't fault the bowling. Sometimes your opponent is just too good.
well four ये भाई, ऑलमोस्ट Six था। एक स्ट्रेट ड्राइव खेल सकते हो क्या प्रांजल भाई, क्या बोलते हो? वेल ना भाई, बॉल आई नहीं थी straight drive like, जिस लायक बॉल आई थी वो खेला, कट मारा, बहुत अच्छा चौका मिलेगा।
Through the gap, great shot. Slower ball didn't fool anyone.
मैं एक बार वही वियर्ड सा शॉट खेलने वाला हूँ जिसपे चौके छक्के मिल जाते हैं। वेल, वो Weird वाला शॉट तो trigger ना हुआ आपकी बार, kind of lofted Cut खेला, पर जो भी खेला चौका जरूर देके गया है।
Oh, he's played that well. Back of the points through gully, and that's four more. You can't bowl that wide to some a simple square cut to the boundary.
यार मैं वो वियर्ड वाला shot खेलना चाहता हूँ, वो हर बार लगता नहीं है पर जब लगता है ना वो देखने में बहुत मजा आता है।
Four runs.
देखते हैं इस बार लग पाता है क्या। बॉल आई है उस लायक ना यार, वो लग ही नहीं रहा।
Advances and throws the bat at him with absolute...
चलो जो भी है भाई, इसका भी चौका है। सामने की तरफ ही खेलने का सोच रहा हूं मैं। ओ dam, नहीं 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 यार, एज देखा कभी कभार हो जाता है यार, पर ये कभी कभार होने के चक्कर में ये दिक्कत हो गई है कि अब टीम से मेन रन कौन बनाएगा यार।
Wow, brilliant reactions and what a catch.
एटलीस्ट सौ रन और चाहिए अभी टीम को।
Tamil Nadu will be very happy with that wicket.
बहुत गड़बड़ हो गया यार, मत मत कर celebration, कोई हकदार नहीं है Celebration का, थोड़े और रन बनाने थे अभी भाई।
It's been a fantastic innings.
तुम लोग मानोगे नहीं क्या हुआ, स्कोर कार्ड दिखाता हूँ। तो पेश है भाइयों आपके आगे score card. Literally Deepak Chahar ने तब स्ट्राइक करा जब टीम को सबसे ज्यादा जरूरत थी। सत्रह ओवर, चौवन रन एंड सात wicket, seventeen over fifty four run and seven wickets. Literally damn भाई। दिनेश कार्तिक को बोल्ड मारा, ये जोशी भाई का कैच पकड़वाया, कुरियन भाई को बोल्ड मारा, सिद्धार्थ भाई को एल बी डब्ल्यू करा, <laughs> ये मानी भाई का कैच पकड़वाया। डैम भाई क्या मजाक कर दिया चहर ने। ओ सॉरी, वो जोशी का उसने चहर ने लिया, चहर ने पल्लव का लिया। पर कुछ भी कहो भाई, चहल ने लिटरली क्या बोलूं मैं, मेरे पास शब्द नहीं है भाई एक्सप्रेस करने को, क्योंकि लिटरली जो वापसी करवाई है ना चहर ने, लिटरली भाई पूरा मैच ऐसा मान लो मुट्ठी में लाके रख दिया राजस्थान की। एक सौ बारह का टारगेट है, बिल्कुल छोटा सा टारगेट था, लेकिन चौवन पे ही सेवन विकेट्स गिर गए हैं भाई। डैम it यार, गजब बॉलिंग चहल भाई, चहर भाई। लिटरली भाई मेरे को फर्क नहीं पड़ता, मैंने एक इनिंग्स में सेवेंटी मारा है, एक में हंड्रेड मारा है। इस मैच का अगर हम जीतते हैं तो player of the match no doubt Deepak Chahar है, और कोई हो ही नहीं सकता।
Didn't like the look of that one.
मैं अभी भी खुद को एक तीन ओवर का स्पेल देने वाला हूं। अगर मैं एक एक विकेट ले पाता हूं तो मैं कंटिन्यू करूंगा, नहीं तो भाई मैं स्पेल कंटिन्यू नहीं करने वाला हूं। इस मैच में खुद बॉलिंग बिल्कुल नहीं करेंगे।
Good stop. Probably
literally भाई दीपक भाई ने दिल जीत लिया आज, बहुत बढ़िया बॉलिंग करी है। मैं तो बोलता हूँ भाई तुम कमेंट में दीपक ओपी लिख देना भाई, जरूर लिख देना।
overstepping, just a little too eager on that delivery.
वेल हमने No ball डाली है, शायद हमारी पहली नो बॉल है टेस्ट मैचेस में। वेल चलो जो भी है, एक टाइम पे मैं टीम का मेन बॉलर हुआ करता था भाई, अब मैं मेन बैट्समैन बन चुका हूँ। एंड बॉलिंग का भाई मैं ज्यादा कुछ संभालता ही नहीं हूँ आजकल, इसीलिए मैं इतनी आसानी से चौके वगैरह खा लेता हूँ भाई।
Good shot, a beauty.
लिटरली यार पहला ओवर डालने आया, छह रन खा लिए।
End of the over. Batting sixty.
Okay भाई ये साझेदारी बिल्कुल नहीं बननी चाहिए, नहीं तो मैंने इतनी देर जो दीपक भाई की तारीफ करी है वो वेस्ट हो जाएगी सारी। ना भाई प्लीज, कोई रन आउट चांस है, रन आउट चांस है, कर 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 प्लीज। अरे डैम कैसे बचा मेरे भाई, मुझे लिटरली पूरी उम्मीद थी कि लास्ट बॉल पर रन आउट होगा, पर नहीं हो पाया यार। चलो कोई बात नहीं, यहाँ पे अच्छा डिफेंस अब नहीं लेने दूंगा भाई, हमेशा रन थोड़ी लेने दूंगा।
Dug that out well.
लिटरली भाई मैं रन लीक कर रहा हूँ, मैंने अच्छा निर्णय लिया कि ये मैं खुद को तीन ही ओवर देने वाला हूँ, फिर देखेंगे। वेल एक बार तो beat मैंने भी कराया, एक यॉर्कर ट्राई करने वाला है।
Huge appeal from in front.
और हाँ अगर मेरे को तीन ओवर में विकेट नहीं मिलता है तो मैं बेस्ट दो बॉलर जो है ना टीम के उनको लगा दूंगा, दीपक चहर और चंदा भाई, इन दोनों से बॉलिंग कराएंगे। फिर let's go एक गुड लेंथ पे नॉर्मल सी डिलीवरी डालने वाले हैं, तेज गति से ये डिलीवरी डालेंगे एंड कुछ ज्यादा ही अच्छा bounce मिला, लेकिन उसके कारण से मिल जाएगा ये single.
Lovely shot on drive through the gap. Five.
Let's go last ball of the over, दो रन आए हैं अब तक। लास्ट बॉल पे बढ़िया ही ड्राइव मारी पर हमने पकड़ी नहीं, फिर भी कोई नुकसान नहीं है, सिंगल भी नहीं आया, डॉट है।
End.
मतलब लिटरली कितनी बड़ी बात हो जाएगी ये कि जिसने पहली इनिंग्स में चार सौ बनाए जिस टीम ने, उस वो एक सौ बारह रन का target chase नहीं कर पा रही है।
Can't get that outside the ring field.
Kind of such बताऊं ना, जैसा अभी पहले टेस्ट में इंडिया खेली है वैसा सीन चल रहा है। <laughs> Let's go with a slower yorker. अगर विकेट हम भी एक आध ले जाते हैं तो भाई बहुत अच्छा योगदान रहेगा हमारा टीम के लिए। एंड भाई ले गया क्या?
Bowler and slip cordon, very confident.
dam भाई Almost wicket ले गया मैं ये। चार बॉल डॉट डालिए, बहुत बढ़िया। Let's go with an out swinger yorker and यार इस पे सिंगल दे दिया, ये थोड़ी तो खराब बॉल थी वैसे, पर चलो कोई ना, सिंगल ही है। सहोता भाई तो मुझे याद है भाई, इन्होंने मेरे को भाई शायद दो चौके मारे थे फर्स्ट इनिंग्स में, पर जो भी है भाई अभी इनका विकेट लेने पे फोकस करना है, जो कि इतना आसान लग नहीं रहा है पर beat जरूर करा।
Big shout from the bowler.
okay भाई ये मैच खत्म हो गया and player of the match literally ना मुझे मिला ना दीपक भाई को मिला, player of the match मिला डी के भाई को।
Much of the match, we didn't know who was going to win. But in the end, a deserved win, I would say.
वेल यहाँ पे इनिंग्स उन्होंने बहुत अच्छी खेली थी वो, चलो जो भी है match हम जीते हैं भाई।
That's been a most memorable match. It really could have gone. It was just brilliant play to end it death.
Rajasthan ये मैच जीत गया अट्ठारह रन से, king for a reason.
So, I hope you've enjoyed the coverage.
लेकिन भाई क्या गजब intense match हुआ ये।
Thank you for playing, and see you next time.
Dinesh Karthik दो सौ इक्यावन not out मारे पहली इनिंग्स में, चार सौ रन बनाए तमिलनाडु ने। राजस्थान एक सौ सैंतालीस पे सिमट गई, टॉप स्कोरर मैं सतहत्तर रन के साथ। फिर अगली जो follow back I mean follow on करा राजस्थान में, उसमें अच्छा खेला राजस्थान, तीन सौ चौंसठ बनाए, डिसेंट टोटल था, लेकिन टारगेट इतना अच्छा नहीं दे पाए, एक सौ बारह ऐसे कुछ रन का ही टारगेट था। उसमें भी वैसे मेन जो स्कोरर था मैं ही था एक सौ सत्रह रनों के साथ। लेकिन फिर दीपक भाई की बॉलिंग आई, तीस रन देके सात विकेट ले लिए, तिरानवे पे ऑल आउट करा तमिलनाडु को एंड अट्ठारह रन से मैच था।
डैम भाई। वेल अब क्वार्टर फाइनल वगैरह आने वाला है तो सीधा उसमें चलते हैं। मैं सोचा एक बार ओवरव्यू भी दिखा देता हूँ अगले मैच से पहले। भाई बैटिंग में हम ही हैं, बहुत अच्छे मार्जिन से आगे हैं and player of the series भी हम ही चल रहे हैं, बहुत बढ़िया बात है। दिनेश कार्तिक नंबर थ्री पे हैं, ये चीज नोटिस करेंगे, एंड बैटिंग में भी नंबर टू पे हैं, वेल बढ़िया ही है। सबसे ज्यादा सिक्सेस भी मेरे ही हैं, थर्टी फोर सिक्सेस। वेल चलो जो भी है उसमें से चलते हैं सीधा मैच। ओके तो भाई Maharashtra से मैच है एंड इसमें भाई फेमस प्लेयर देख सकते हो ऋतुराज Gaekwad है and उनके अलावा तो कोई नहीं है, पर ऋतुराज Gaekwad भी बहुत बड़े player है, तो चलो बढ़िया रहने वाला है।
To you from Wankhede Stadium. You joined us for this match between Maharashtra and Rajasthan. So I've been taking a look at the conditions to see what the captains might decide at the toss. And
and हाँ भाई अब जैसा कि तुम जानते हो वैसे टेल्स लिया है, तो जैसा तुम जानते हो ये मस्ट विन मैचेस है भाई, क्वार्टर फाइनल है लिटरली, तो इसमें हारने का कोई सवाल नहीं है भाई, बहुत बेकार रहेगा। वेल हम टॉस जीते हैं तो बैटिंग करने वाले हैं, थोड़ा risky है पर चलते हैं चलो।
And bat first, a bit of a surprise.
Okay तो भाई मैंने पहले batting चुनी और team ने मैं जैसा चाहता था वैसी performance दी है, बहुत अच्छा खेला।
saw off the new ball and did a great job of building a partnership. Now the number three can come in and really dig into this innings.
three down पे आया हूँ मैं And दो सौ तेरह पे तीन स्कोर है। मैं भाई खुशी जाहिर नहीं कर सकता कि टीम ने इतना बढ़िया खेला, मजा आ गया भाई। अब भाई हम भी थोड़ा इजी होके खेल सकते हैं, हर बार pressure रहता है कि at least सत्तर अस्सी रन तो बनाना है।
The bowler brings a different set of problems. I feel it's just a matter of pitching the ball up and getting them onto the front foot.
अब भी यही रहेगा कि भाई रन बनाने हैं इतने, लेकिन अब वो Mandatory नहीं है, अगर मैं नहीं भी बनाता हूं तो भी चलेगा।
Crack! Head was completely still and they struck that hard, high and long for six.
पर शुरुआत कुछ ज्यादा ही आज स्वैग में करी है पहली बॉल पे छक्के के साथ, ऐसा शायद पहली बार हुआ है। मतलब बहुत अच्छी चीज है भाई, पहली बॉल तुम अपनी आके खेल रहे हो, कोरपाल भाई बॉलिंग कर रहे हैं एंड पहली बॉल पे ही छक्का मार दो, that is to good भाई।
Gets on the front foot and it flies over the boundary.
एंड दूसरी बॉल पे एलिगेंट शॉट खेलो, बिल्कुल Elegant shot elegance के साथ, And ऐसा चौका बटोरो तो क्या ही दिक्कत है।
What a great shot that was. Onto the front foot really quickly. No stopping that one.
Arora भाई इकतालीस रन बना रखे हैं।
We're giving easy runs away.
अब स्ट्राइक रेट से मेरे को मतलब नहीं है क्योंकि भाई वैसे भी कोई मैच पांच दिन तक तो चलता नहीं है, कितना भी धीरे खेलो फर्क नहीं पड़ता है।
Nicely played, perfect timing.
वेल यहाँ पे हमने डबल लिया है, बहुत बढ़िया भाई। अब हम अगर सिंगल भी लेते हैं रेगुलरली तो भी उससे कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि अभी तो तीन ही विकेट गिरे हैं भाई। सिंगल की दिक्कत कब आने लगती है, जब छह विकेट सात विकेट ऐसे गिर जाते हैं, अभी तो तीन ही गिरे, कोई दिक्कत नहीं है। ओके सो दोषी भाई आए हैं, लेकिन देखते हैं इनके सामने हम कैसा खेल पाएंगे। थ्री की इकोनॉमी चल रही है इनकी। वेल, पहली बॉल पे इनका स्वागत बहुत अच्छा हुआ है six के साथ।
Oh my word, that's huge. Absolutely out the middle of the bat. A monster of a shot.
वेल, भाई छोटा ग्राउंड है, थोड़ा Wankhede है एंड Wankhede इसलिए क्योंकि सामने महाराष्ट्र टीम है, तो मैं सोचा यही लगा देते हैं।
Wow, power off the front foot goes all the way.
इतना छोटा ग्राउंड है कि लास्ट जो अभी छक्का लगाया ना ये केवल साठ मीटर का है भाई। वेल चल जो भी भाई हमें छोटा ग्राउंड फायदा दे रहा है तो ये फायदा उन्हें भी मिलेगा, ये चीज नहीं बोलनी। यहाँ पे पट्ट से हेडशॉट पड़ा एंड डॉट है। ओके तो संजीव भक्ता भाई आए हैं, हाँ भक्ता भाई भागते भागते आए हैं। Well lame joke but whatever भाई, lame shot नहीं था, चौका मिलेगा इस Shot का।
Onto the front foot, super shot, should be four.
अगर तुमको नहीं पता हो तो ये क्वार्टर फाइनल है, इसके बाद सेमीफाइनल होगा एंड उसके बाद final होगा।
Stand and deliver.
Six कुछ ज्यादा ही लग रहे हैं भाई, ये कौन सा तीसरा छक्का है आज का, I mean आज का नहीं इस Match का।
Holds the pose as the ball goes straight over the bowler. Six more.
मैं मानता हूँ Wankhede छोटा है पर इतना भी छोटा नहीं है भाई कि बैट से बॉल छुई एंड सिक्स ही लग जाए बे, कुछ ज्यादा ही छोटा हो रहा है क्या?
It's flown over the boundary.
I mean literally भाई six पे सिक्स हो रहे हैं यहाँ पे भाई।
Shot. Real power behind that, and it's a massive
मुझे डिफिकल्टी दिखानी पड़ जाती है बार बार, वो एग्जैक्ट नहीं करना मेरे भाई, difficulty, thank you. Difficulty देखो, टेस्ट रियलिस्टिक एंड रियलिस्टिक भाई, क्या सिक्स पे सिक्स लगे जा रहे हैं फॉर सम रीजन।
maximum.
अभी अभी दो सौ का स्ट्राइक रेट था एंड दो सौ से ऊपर बहुत जल्दी आ गया।
Lovely shot. Head over the ball, nice and compact.
finally एक छक्का नहीं लगा है भाई, नहीं तो सारे छक्के ही लग रहे थे, ये चौका है।
That'll be four.
अच्छा वैसे मुझे एक चीज याद है, पता है जो मुझे टेस्ट मैच में धीरे खेलने को बोल रहे थे वो थे कौन, हिटमैन का दीवाना।
तो मुझे ironic ये लगा कि वो Hitman के दीवाने फिर भी मेरे को धीरे खेलने को बोल रहे हैं भाई।
Lovely cover drive, but straight to extra cover.
Hitman come on, let's go भाई। लॉन्ग ऑन और मिड विकेट के बीच में मैं खेलना चाहूंगा।
That's ripped away off the legs, six runs.
बहुत अच्छा खेला है भाई, ये बहुत शानदार फ्लिक है, ये कोहली भाई जैसा फ्लिक है।
Fine take from the crowd too.
वेल सच में इतना unrealistic flick तो कोहली भाई भी नहीं करते, पर चलो जो भी है चौका I Mean six मिला है भाई।
Well, that's just timed brilliantly. Moves closer to fifty. Going to need
मैं चाहता हूँ ये फटाफट से fifty पूरी हो और मैं ये देख सकूं मैंने सिक्स कितने मार दिए भाई।
Getting nicely settled at the crease now. Would have been very happy with that last shot.
मैंने ऑलमोस्ट सारे सिक्स ही मारे हैं बाउंड्री के नाम पे। वेल यहाँ पे कम ऑन यार, ऐसे आउट नहीं होना था।
Everyone's gone up. Really confident spiel.
Shit bro, stump out हो गए हम यार। कम ऑन भाई, चलो क्या ही कर सकते, कोई ना। वेल हमने बीस ball में सैंतालीस बनाए, पांच छक्के और तीन चौके।
just a touch short before it really flourished. Really looked like it'd be moving on to a big
bam, बहुत बढ़िया भाई। मेरी टीम ने चार सौ उनतालीस बना लिया, एक सौ छब्बीस ओवर हो गया। तो मैं सोच रहा हूँ ये सही टाइम है डिक्लेयर करने का। अब बॉलिंग पे चलते हैं भाई, ज्यादा लंबा खेलूंगा, ड्रॉ थोड़ी करना है भाई, हमको मैच जीतना है। कुछ ज्यादा ही Majestic bowling नहीं हो रही आज मेरी टीम की भाई।
Coming into the attack.
सत्ताईस ओवर में तिरासी पे चार। भाई मेरी बैटिंग कितनी शानदार हुई थी, मतलब हमारी टीम की बैटिंग एंड सामने वाली की भाई बहुत बेकार बैटिंग हो रही है। बिल्कुल अग्रेसिव फील्ड के साथ शुरुआत करने जा रहे हैं भाई। Let's go with an out swinger and decent shot है पर dot है।
Finds the fielder with that shot.
तारा भाई अभी इनकी उम्मीद बन के खेल रहे हैं। लिटरली स्ट्राइक रेट बहुत अच्छा लगा मुझे, उनसठ बॉल्स में पचास बना रखे हैं भाई, ये अच्छा स्ट्राइक रेट है। नॉर्मली इन मैचेस में स्ट्राइक रेट अच्छा रहता नहीं है लोगों का।
Left alone and easily through to the keeper.
Let's go with standard yorker. धीमी गति से यॉर्कर हम डालने वाले हैं। तीन की रन रेट अभी उनकी चलती हुई एंड इस यॉर्कर पे बहुत शानदार स्ट्रेट ड्राइव आ रही है। चौके का प्रयास है, चौका नहीं मिलेगा क्या? वेल भाई फील्डर ने रोकी है, डबल वो भाग चुके हैं, ट्रिपल के लिए नहीं जाएंगे, डबल मिलेगा। वेल बहुत बढ़िया, हमारे साथ जो बॉलिंग कर रहे हैं उन्होंने भी एक विकेट गिरा दिया। तारा भाई अभी भी खेल रहे हैं, वो थोड़ी दिक्कत की बात है। इनका विकेट गिराना होगा, ये क्या लॉफ्टेड है? लॉफ्टेड है क्या भाई? ना बे यार, लॉफ्टेड तो था पर इतना ज्यादा नहीं कि कैच हो जाए। <laughs> मुझे बढ़िया भाई विकेट की उम्मीदें आ गई थी, तारा ने लॉफ्टेड खेला था कि बढ़िया कैच आउट हो जाएगा, पर चल कोई बात नहीं। यहाँ पे यार मेरे को ड्राइव कुछ ज्यादा अच्छी नहीं खेल रहे लोग।
Drive straight down the ground. Mid-on will collect that though.
ये बहुत अजीब तरीके से सिंगल आया, सीधा फील्डर के हाथ में जाती पर नहीं, नॉन स्ट्राइकर एंड के हेलमेट पे लगी, उसके बगल में गिरी एंड ये सिंगल भाग दिए। <laughs> Let's go with a slow delivery. वैसे टेस्ट मैच में ज्यादा डालते नहीं पर एकदम से बैट्समैन को सरप्राइज कर सकती है वो ना, यहाँ पे तो बिल्कुल ना करी।
Oh, that's nice. Good.
Let's go with cross seam delivery, fuller length पे आने वाली है, थोड़ा पीछे खींचेंगे एंड धीमी गति से डालेंगे, इस पे अच्छा डिफेंस करा। ये जो मैंने मेन इधर भाई लिटरली पिच के बगल में फील्डर लगा है ना, ये सिंगल रोकने के लिए लगा है। इधर बहुत मार मार के सिंगल लेते हैं ये।
Didn't like the look of
Well last ball of the over, दो रन इस ओवर से आ चुके हैं। कुल मिला के हमने भाई ठीक ठाक इकोनॉमी रखी है, पर देखते हैं लास्ट बॉल पे भी डिफेंस होके दो की इकोनॉमी अच्छी है।
and
अब मैं भाई स्विंगर से ज्यादा कटर्स का काम में लेने वाला हूँ, क्या पता एल बी डब्ल्यू मिल जाए मुझे। वेल एल बी डब्ल्यू नहीं, यहाँ पे एज अड़ता अड़ता बचा। रिप्ले देखो भाई, बिल्कुल हल्का सा रह गया था ये एज अड़ने से, तारा का विकेट मिलता हमें। लास्ट वाली ऑफ कटर थी, ये लेग कटर रहने वाली है, देखते हैं इस पे क्या होगा। ओके dam, ये अच्छा फ्लिक है, ये चौका जा सकता है, स्पीड अच्छी जा रही है बॉल की, लेकिन ना भाई फील्डर चेस कर लेगा एंड डबल लेगा।
nice shot. Just flicked off the pads.
ओह double नहीं, यहाँ पे ट्रिपल मिल गया है बे।
To ask how they got three in the first place.
वेल चलो कोई बात ना, मुझे ऐसा लगा डबल था, पर चलो दिक्कत नहीं है, यहाँ पे बढ़िया डिफेंस। अभी तो तीन सौ इकतालीस रन का ट्रेल है, अगर हो सका तो मैंने फॉलो ऑन भी दूंगा भाई, उसमें मजे आने वाले हैं। वेल, यहाँ पे स्ट्रेट ड्राइव अच्छी खेली है लेकिन कोई फायदा नहीं। ओके तो भाई last wicket बचा है, मैंने सोचा क्यों ना खुद को भी लाया जाए भाई, एक विकेट की तो हम भी कोशिश कर ही लेते हैं।
The attack from the Tata end.
एक सौ अड़सठ पे ही भाई नौ विकेट गिर चुके हैं, बहुत बढ़िया। हैदर भाई अभी खेल रहा है, तेईस बॉल में ग्यारह रन बना रखे हैं, इनका विकेट लेने का प्रयास रहने वाला है। भाई देखो टेल एंडर है यार, इसका विकेट लेना आसान रहने वाला, पर मैं तो आजकल टेल एंडर का भी विकेट ना ले पा रहा हूँ। क्या सीन चल रहा है मेरी बॉलिंग के साथ, देखो टेल एंडर तक मेरे को सिंगल निकाल लेता है आराम से। चलो भाई टाइम आ गया थोड़ी स्ट्रेटेजी के साथ बॉलिंग करने का। ये स्टैंडर्ड डिलीवरी होगी, इसके अगली दो आउट स्विंगर होगी, फिर एक इन स्विंगर आएगी। Let's go देखते हैं कैसी काम करती है। स्टैंडर्ड पे उसने लीव करा था, तो अब यहाँ पे आउट स्विंगर डालने वाले, स्लोअर आउट स्विंगर रहेगी ये। बहुत बढ़िया बीट यहाँ पे, Last out swinger पे बहुत अच्छा बीट करा, देखते हैं इस पे क्या होने वाला है।
Lovely.
ये भी स्लोअर ही रहने वाली है एंड इस पे डिफेंस है। लास्ट बॉल ओवर की ये इन स्विंगर रहेगी, क्या एज का चांस होगा भाई इस पे, देखते हैं ना यार लीव कर दी।
Well,
okay तो मैंने फॉलो ऑन दे दिया उनको भाई, क्योंकि बहुत ज्यादा ट्रेल रह रहा था अभी भी। पंद्रह ओवर में उन्होंने पैंतालीस रन बना लिए हैं। हम भाई हमारा पहला स्पेल लिया है इस इनिंग्स का एंड अभी भी दो सौ पच्चीस रनों का ट्रेल है भाई। क्या पता ये मैच तो हम एक इनिंग से ही जीत जाए, मैं surprise नहीं होऊंगा अगर ऐसा होता भी है तो।
straight drive, mid off, will cut that one off.
वेल पहली बॉल थोड़ा रिस्की था इनके लिए सिंगल लेना, इसलिए नहीं लिया। ये जो भी डे टाइम है ना भाई बहुत शानदार लग रहा है, मतलब लिटरली गेम के ग्राफिक्स इस टाइम पे बहुत अच्छे लगते हैं। रीजन मुझे पता नहीं, पर यहाँ पे भाई बहुत ही बढ़िया हमने बीट करा। ऋतुराज फेमस प्लेयर थे, उन्होंने कुछ खास करा नहीं, लेकिन भाई एक इनिंग्स में पच्चीस रन बनाए एंड एक में तो एक ही रन बनाया। दिनेश कार्तिक भाई बहुत अच्छा खेले थे। वेल यहाँ पे भल्ला भाई सिंगल निकाले हैं भाई। कमेंट में अपना वोट जरूर डाल देना, क्या लगता है भाई ये जो हम एलिमिनेटर खेल रहे हैं, क्वार्टर फाइनल खेल रहे हैं, इसमें हम इनिंग से जीत पाएंगे या नहीं, क्योंकि अभी दो सौ चौबीस रन और चाहिए इन्हें केवल ट्रेल हटाने के लिए एंड आठ ही विकेट बचे हैं।
Dug that out well.
Let's go with a slower delivery, क्या पता भाई स्पीड से बीट होके हमें मिले ये विकेट। वेल बीट हुआ पर विकेट नहीं। Let's go last ball over की इन स्विंगर डिलीवरी आने वाली है, तेज गति से आएगी वो एंड इस पे उठा के मारा। प्लीज यार कैच जितना कैच जितना कैच जितना, नहीं यार उठा के मारो तो अच्छे से तो मारो कि कैच आए अच्छे से ना भाई, ऐसे आधे मन से उठा के मारते हैं कि कैच भी नहीं मिलता।
Two runs coming from the over. Maharashtra are forty-seven.
परामर और भल्ला दोनों ही भाई दस दस रन बना रखे हैं, एक ने सत्रह बॉल लिए, एक ने इकतीस लिए, वो फर्क है बस।
Little
last ball over की क्रॉसिंग के साथ हम ये ओवर समाप्त करने वाले हैं। नॉर्मल स्पीड पे डालेंगे, देखते हैं क्या होता है। वेल ज्यादा कुछ नहीं, एक बहुत शानदार ऑफ ड्राइव है, चौके के लिए जाती हुई एंड जाएगी।
lovely shot off the front foot. Deep extra cover has work to do.
क्या चल रहा है यार, मेरी बॉलिंग अचानक से इतनी खराब क्यों गई? हाँ बैटिंग अच्छी हुई है पहले से, पर बॉलिंग यार खराब हो गई, वो चीज अच्छी नहीं लगती। मतलब जब मैं, मेरे को याद है एक बार फाइफर लिया था, क्या ही तो मजे आए थे।
Oh, that's nice. Good defence.
पच्चीस बॉल्स में ट्वेल्व बना रखा है परामर। अभी तो इन्हें अपना विकेट जो है उसको भाई टिकाने पे मेन फोकस करना है, क्योंकि अगर ये विकेट टिकाने पे फोकस नहीं करते तो भाई ये बहुत जल्दी हारने वाले हैं, वो भी इनिंग्स के साथ। ओके सो भाई अपना ओवर वापस से लाए, तीन ओवर में हमने नौ रन दे दिए थे एंड कुछ खास सच बताऊं तो अभी हमारी बॉलिंग चल नहीं रही है, पर फिर भी भाई बत्तीस रनों का ट्रेल है, मैं चाहूंगा इससे पहले ये विकेट मिल पाए।
Left alone and easily through to the keeper.
दोषी भाई इनकी सबसे कमजोर कड़ी है बैटिंग की, तो मैं चाहूंगा भाई कि उनका हम अगर विकेट ले पाते हैं बढ़िया रहेगा। भाई यहाँ पे अच्छी ड्राइव पर उतनी अच्छी फील्डिंग।
Does very well to quickly get.
थोड़ा हमने भाई फील्ड में चेंज करा है क्योंकि मैंने सोचा लेग साइड में रन आ रहे थे तो इसलिए चेंज करके देख लेते हैं, क्या पता विकेट भी मिले इस चेंज से।
Dug that out well.
ओके वेल अगला ओवर आया ही नहीं हमारा।
Easiest wins at this level of cricket you're likely to witness.
एक इनिंग्स और छब्बीस Run से मैच जीत गया।
A class above.
बहुत शानदार भाई ये मैच गया हमारे लिए। प्लेयर ऑफ मैच वापस से दिया गया है दीपक चहर को, क्योंकि उन्होंने एक इनिंग्स में लिए भाई चार विकेट, एक में लिए तीन विकेट, सात विकेट लिए टोटल।
Whatsoever. Hope you enjoyed the coverage. We'll see you again soon.
तो बहुत बढ़िया बैटिंग करी, I mean बहुत बढ़िया बॉलिंग करी। तो एक जिम सेशन भी क्यों ना किया जाए। चलो भाई बढ़िया डंबल उठाने वाले हैं, चालीस सेकंड हमें मिलते हैं, देखते हैं कितना कर पाते हैं इसमें। ओके let's go, बहुत बढ़िया, एक रैप पूरा हुआ, दो रैप्स बहुत अच्छे। हमारा टारगेट मैं सोच के चलता हूँ दस रैप का रखते हैं। ओके ये धीरे धीरे मुश्किल होता जाता है, मुझे याद आया, पहले भूल गया था मैं। ओके बहुत बढ़िया, अरे डैम यार पांच रैप हो गए थे। चलो कोई ना, टाइम आउट की वजह से थोड़ा हमें नुकसान मिला, पर कोई नहीं, छह रैप हो चुके हैं। ओके नाइस, सेवन रैप्स दस हो सकते हैं, दस आराम से हो सकते हैं टू बी फ्रैंक। ओके बहुत बढ़िया, आठ रैप, बस थोड़ा ही बचा है, थोड़ा ही बचा है, थोड़ा ही बचा है दस में। अरे करना भाई। ओके लास्ट, ओके जल्दी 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 जल्दी, नौ हो चुके हैं, दस करने, बस दस कर लिए, ग्यारह का चांस ही नहीं, तो छोड़ो। तो भाई बढ़िया दस रैप करें तो सिल्वर मिलेगा, गोल्ड, ओ गोल्ड मिला, बहुत बढ़िया। ओके भाई तो अब सेमीफाइनल होगा रणजी ट्रॉफी का, वो मैं आपको भाई अगली वीडियो में दिखाऊंगा कि कैसा सीन रहने वाला है। होप करता हूँ आज की वीडियो आपको पसंद आएगी, पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर से करना। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye.
Obvious elephant in the room. We about to be done, I'm so confused. You're starting it now, I'm in a month. Now we arguing in my bedroom. We play games of love to avoid the depression.